नमस्कार दोस्तों, मैं विजय गुप्ता NGO क्रो क्राउड से पक्षी संरक्षण और पर्यावरण के लिए समर्पित। आज मैं आपको ऐसे सफल लोगों की असफलता की कहानियां लेकर आया हूं जिनको सुन के आपके अंदर मोटिवेशन आएगा और आगे बढ़ने की एक चाहत आएगी। जैसे कहते हैं मोटिवेशन की दो थ्योरी होती है, एक कैरेट थ्योरी होती है और स्टिक थ्योरी होती है। यह कहानी उन लोगों के लिए जो कैरेट थ्योरी को फॉलो करते हैं, क्योंकि स्टिक थ्योरी वालों के लिए तो हमारे यहाँ कहावत ही है कि लातन के भूत हैं, ये बातन से नहीं मानते। क्योंकि स्टिक थ्योरी को फॉलो करने वाले हमेशा हर चीज़ में कमी निकालते हैं, हर चीज़ में उम्र का एग्जाम्पल देते रहते हैं कि ये नहीं हो सकता, ये पॉसिबल नहीं है, यह असंभव है। तो सबसे पहले मैं नेपोलियन की उस बात को कोट करना चाहूँगा कि impossible, nothing is impossible, impossible is the word found in the dictionary of fools. इस दुनिया में कोई भी चीज़ असंभव नहीं है अगर आपने ठान लिया है। असंभव केवल मूर्खों की डिक्शनरी का एक वर्ड है, मूर्खों की शब्दकोश का एक वर्ड। नेपोलियन ने यह भी बोला था कि if you build an army of hundred lions and their leader is a dog, then all lions will like a dog in the battlefield. But if you build an army of hundred dogs and their leader is a lion, then all dogs will win like a lion in the battlefield. कहने का मतलब ये है कि आपके अंदर जुनून, जज्बा और शेरदिली होना चाहिए जिससे आप हर जंग को जीत सकते हैं। नेपोलियन ने सही बोला था कि अगर आप सौ कुत्तों की फौज बनाते हैं और उसका लीडर जो है एक लायन है तो सारे कुत्ते शेर की तरह जंगे मैदान में जीतेंगे। लेकिन अगर आप सौ लायंस की, सौ शेरों की फौज बनाते हैं और उनका एक लीडर जो है कुत्ता है, तो सारे लायंस, सारे शेर जो है वो कुत्ते की मौत मरेंगे। ये लीडरशिप का फ़र्क है, ये आपके अंदर के जुनून का फ़र्क है, ये आपके अंदर के जज्बे का फ़र्क है जी। इसलिए ये सफल लोगों की असफलता कहानियां मैं आपको सुना रहा हूं, जो आप सुनिए और इसके बाद आप कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी असंभव नहीं है। कहते हैं कि अगर लोहे का काम करके कोई टाटा बन सकता है, लोहे का काम करके कोई टाटा बन सकता है और जूतों का काम करके कोई बाटा बन सकता है, तो तू क्यों, तू क्यों निठल्ला पड़ा है। कहने की बात यह है कि काम कैसा भी है, छोटा हो या बड़ा हो, उसको डेडिकेशन, डिवोशन, शिद्दत, एक लगन के साथ करिए, सफलता हमेशा मिलेगी। कोई भी ऐसी बात नहीं होगी जिसमें असफलता मिले। हो सकता है सफलता एक, दो, तीन, दस, हजार असफलता मिले, जैसे थॉमस एल्वा एडिसन को मिली थी, लेकिन उस असफलता के बाद आप ऐसा अपना नाम रोशन करेंगे, ऐसा उजाला करेंगे जैसे थॉमस एल्वा एडिसन ने किया था। हम में से ज़्यादातर लोग असफल होने पर इतना निराश हो जाते हैं कि हार मान लेते हैं और उन्हें लगता है कि ऐसा उनके साथ क्यों हुआ, उन्हीं के साथ क्यों हुआ। लेकिन हमें यह समझना होगा कि सफलता तक पहुंचने का रास्ता असफलता की गलियों से ही गुजरता है। दुनिया में कोई भी सफल व्यक्ति ऐसा नहीं हुआ है जिसको असफलता का सामना ना करना पड़ा हो। अगर आप विश्वास ना हो तो विश्व के सफल व्यक्तियों की असफलता की कहानी आपको मैं सुनाता हूं।
मैं आपको 11 ऐसे लोगों की कहानी सुनाता हूं जिनके सुनने के बाद आपके अंदर का जज्बा, जुनून जगेगा और आप उस चीज को अचीव करेंगे जो आप चाहते हैं। याद रखिए कि 100%, 110%, 120% अगर इस चीज को आपने अपने दिल पे लगा लिया, अपने जहन पे लगा दिया तो 100% अचीव करेंगे सक्सेस, कोई आपको रोक नहीं सकता। सबसे पहले 11 स्टोरी में नाम आता है कर्नल सैंडर्स का, जिसने KFC के संस्थापक हैं, होटल इंडस्ट्री और फूड इंडस्ट्री के बहुत बड़े संस्थापक कर्नल सैंडर्स की ये कहानी किसी के भी होश उड़ा देगी। एक ऐसा इंसान जो जीवन भर संघर्ष करता रहा लेकिन अपने अंतिम दिनों में सफलता प्राप्त की। कोई सोच सकता है कि छाछठ वर्ष से उन्होंने कंपनी चालू की और नाइन्टी इयर्स तक में उन्होंने पूरा वर्ल्ड घूम लिया और छाछठ वर्ष के पहले उन्होंने कई बार सुसाइड करने तक का भी सोचा। रीजन ये था कि असफलता, असफलता, असफलता। वही इंसान यानी कर्नल सैंडर्स अठारह अठासी साल की उम्र में अरबपति बने, यानी KFC के मालिक और विश्व के रईस आदमी। कर्नल सैंडर्स से सीखने को यह मिलता है कि कोई उम्र नहीं होती कोई शुरुआत करने की, और छाछठ वर्ष की एज में भी जो बंदा काम चालू करके और एकदम शिखर तक पहुंच सकता है तो आप क्यों नहीं? आप हमेशा उम्र को क्यों दोष देते हैं? दूसरा नाम है हेनरी फोर्ड। फोर्ड कंपनी आज विश्वविख्यात है। इस कंपनी को उसका नाम संस्थापक हेनरी फोर्ड के नाम से मिला, जो अमेरिका के सबसे बड़े उद्योगपति में से एक थे। लेकिन हेनरी फोर्ड हमेशा की तरह सफल उद्योगपति नहीं थे। उनकी शुरुआत असफलता और चुनौतियों से थी। पहली उनकी दो कंपनियां शुरू होने के कुछ समय के अंदर ही विफल हो गई, लेकिन इन असफलताओं ने उन्हें अपनी अगली और सफल कंपनी फोर्ड मोटर्स को शुरू करने से नहीं रोका। वे मोटर कार बनाने में असेंबली लाइन का प्रयोग करने वाले सबसे पहले उद्योगपति उन्हें, जिन्होंने कार इंडस्ट्री में क्रांति लाई। दूसरा नाम एक ऐसे महान राजनीतिज्ञ जिनका नाम है अब्राहम लिंकन, जो एक बहुत ही गरीब परिवार में पैदा हुए और उन्होंने सबसे बेकार प्रथा, वर्ल्ड की सबसे बेकार प्रथा, दास प्रथा, स्लेवरी सिस्टम को अमेरिका से खत्म कर दिया। जिसे कहते हैं दृढ़ मनोबल किसे कहते हैं, उसको जानने के लिए अब्राहम लिंकन के जीवन पर नजर डालनी पड़ेगी, जो लगातार इलेक्शन हारते रहे, हारते रहे, हारते रहे और अंत में क्या जीता? प्रेसिडेंट का इलेक्शन, अमेरिका के प्रेसिडेंट का इलेक्शन। 1832 में उन्होंने अपनी नौकरी गंवाई और विधानसभा चुनाव हारे। अगले साल ही वे अपने बिजनेस में फेल हुए। 1834 में फिर से विधानसभा चुनाव लड़ने लड़े और विधानसभा चुनाव का जीत गए, लेकिन 1835 में उनकी पत्नी की मृत्यु हो गई। 1836 में उन्होंने मानसिक हताशा, डिप्रेशन की बीमारी का सामना करना पड़ा। 1838 में इलिनॉयस हाउस स्पीकर का चुनाव हारे। 1843 में कांग्रेस के नॉमिनेशन में नहीं चुने गए। अठारह सौ उनचास में उन्होंने भूमि अधिकरण खारिज कर दिया गया। अठारह सौ चौवन में लिंकन सीनेट के चुनाव हार गए। अठारह सौ छप्पन में वो उपराष्ट्रपति के लिए नहीं चुने गए। अठारह सौ अंठावन में फिर से वो उपराष्ट्रपति का चुनाव हार गए, लेकिन फिर भी 1860 में अमेरिका के राष्ट्रपति बन गए। दुनिया में ना बराबर ऐसे व्यक्ति या नेता होंगे जो इतने चुनाव हारने के बावजूद भी राष्ट्रपति के रूप में सर्वोच्च चुनाव जीते गए। अब्राहम लिंकन ने यह साबित कर दिया। तीसरी कहानी है नेल्सन मंडेला की। चौथी कहानी है जो कहते थे कि अपने नसीब का मालिक मैं खुद हूं, अपनी आत्मा का कप्तान मैं खुद हूं। इसी वाक्य ने नेल्सन मंडेला को साउथ अफ्रीका का राष्ट्रपति के पद तक पहुंचाया। अपने आदर्शों और अन्याय के खिलाफ कभी हार न मानने का स्वभाव करने वाले नेल्सन मंडेला करोड़ों लोगों के लिए प्रेरणा स्रोत बने। अगर उनकी जीवन पर नजर डाले तो आपको एक लंबे समय तक किया गया संघर्ष नजर आएगा। राष्ट्रपति का पद पाने के लिए इतना आसान नहीं था। करीब 27 साल तक उन्होंने संघर्ष किया और अपनी आधी जिंदगी पूरी जेल में गुजारी। पांचवी कहानी है हैरी पॉटर की। आज सबसे सफल उपन्यास फैंटेसी नॉवेल के रूप में जाना जाती है। इस महान कहानी पर कई सारी बॉलीवुड हॉलीवुड फिल्में बन चुकी हैं। इस कथाओं की लेखिका का नाम जे. के. रोलिंग है। क्या आप यकीन करेंगे कि एक समय वो पूरी तरह निराश हो गई थी, हताश, कंगाल और तलाकशुदा थी। सबसे पहली हैरी पॉटर कहानी को लिखते समय वे एक आश्रय स्थान, आश्रम पर रह रही थी। उनकी इस नॉवेल को 12 प्रकाशकों ने नकार दिया। ऐसे वक्त में वो कभी नहीं टूटी, कभी नहीं हारी, लेकिन जे. के. रोलिंग ने निष्फलता को नकारते हुए अपने प्रयास जारी रखे, जिसका परिणाम आज हम देख रहे हैं। स्टीव जॉब्स को कौन नहीं जानता? क्या सोच सकते हैं कि एक ऐसा व्यक्ति जिसके पास रहने के लिए कमरा नहीं था और इसलिए वो दोस्तों के घर पर फर्श पर सोता था, जो अपना पेट भरने के लिए इस्कॉन मंदिर में भोजन करता था, वो व्यक्ति दुनिया आ, दुनिया की सबसे सफल मोबाइल और कंप्यूटर कंपनी का संस्थापक बन सकता है। यही कहानी है एप्पल कंपनी के संस्थापक स्टीव जॉब्स की। एक समय उनके पास रहने के लिए घर और खाने के लिए पैसे नहीं थे। एक समय तो ऐसा भी आया कि उन्होंने अपनी ही कंपनी से निकाल दिया गया, लेकिन अपनी निरंतर प्रयासों के द्वारा वह अपने सपने को साकार कर गए। अब बात करते हैं दुनिया के सबसे बुद्धिमान व्यक्तियों में से एक अल्बर्ट आइंस्टीन, जिनको बचपन में मंद बुद्धि बालक माना गया था और पागल तक घोषित किया गया था। उनके शिक्षकों ने उन्हें पढ़ाई छोड़ने की सलाह दी थी और कहा था तुम कुछ भी नहीं कर पाओगे जिंदगी में। काफी बड़ी उम्र तक बोलना एवं लिखना तक नहीं सीख पाए और इस व्यक्ति को सबसे महान वैज्ञानिक के रूप में माना गया। 1921 में इन्होंने भौतिक शास्त्र में नोबेल प्राइज जीता।
अब हम बात करेंगे अपने भारत की एन आर नारायण मूर्ति की। भारतीय कंपनी इंफोसिस के संस्थापक नारायण मूर्ति ने सही मायने में शून्य से शुरुआत की थी। इंफोसिस की शुरुआत के लिए उन्होंने अपनी पत्नी से 250 डॉलर उधार मांगे थे। शुरुआती दिनों में इस आईटी कंपनी में फोन जैसी फोन जैसी बुनियादी सुविधाएं नहीं थी। एक ऐसा समय भी आया जब यह कंपनी बंद होने की कगार पर थी, लेकिन मूर्ति ने आशा नहीं छोड़ी और इंफोसिस के द्वारा भारत की पूरी आईटी इंडस्ट्री को ही बदल कर रख दिया। आप तो एक सफलता, दो सफलता, तीन सफलता, चार सफलता में ही हार जाते हैं, लेकिन मैं आपको ऐसे बंदे की बात बताता हूं जो एक हजार बार असफलता प्राप्त करने के बाद सफलता की आशा करता रहा। एक इंसान ने की थी जिसकी बदौलत आज हमारे जीवन में उजाला है। यह इंसान है थॉमस एल्वा एडिसन। हमें इन्हें सिर्फ लाइट बल्ब ही नहीं परंतु कई ऐसी महत्वपूर्ण खोजों के लिए जानते हैं। इन्होंने सफलतापूर्वक लाइट बल्ब बनाने से पहले एक हजार निष्फल प्रयत्न किए थे। बचपन में इनके शिक्षक द्वारा बताया गया था कि वे कभी भी जीवन में आगे नहीं बढ़ पाएंगे क्योंकि इनका दिमाग बहुत ही कमजोर है। आज उस शिक्षक का नाम किसी को याद नहीं, लेकिन एडिसन को सभी लोग जानते हैं। आपने बचपन में मिकी माउस, डोनाल्ड डक खूब देखा होगा। आज डिज्नी कंपनी का नाम कौन नहीं जानता और फिल्में दुनिया भर में मशहूर है। इस कंपनी के संस्थापक स्वर्गीय वॉल्ट डिज्नी है। इनकी जिंदगी के बारे में बहुत ही कम लोग को मालूम है। 16 साल की उम्र में इन्हें स्कूल से निकाल दिया गया था। आर्मी में उन्हें नौकरी नहीं दी गई थी क्योंकि उनका कद काफ़ी छोटा था। काफ़ी मशक्कतों के बाद उन्हें एक अखबार में बतौर कार्टूनिस्ट नौकरी मिली थी, लेकिन वे कम में संतोष करने वाले व्यक्ति नहीं थे। उन्होंने अपने भाई के साथ मिलकर एक फेल हो रही कंपनी लाफोग्राम को खरीदा। इस कंपनी को उन्होंने एक स्वप्न के में बदल दिया जिसे आप डिज्नी वर्ल्ड या डिज्नी लैंड या डिज्नी के नाम से जानते हैं। अंतिम कहानी, ग्यारहवीं कहानी है स्टीफन किंग की। 16 साल की उम्र में बुरी तरह से शराब की लत में फंसे रहे, नशे में थे। 30 बार उनकी लिखी गई कहानी को नकारा गया। इकतीसवीं बार असफल होने पर अपनी ही कहानी, उनकी कहानी को फेंक दिया गया। ग्यारह इकतीसवीं बार उनकी कहानी को प्रकाशक ने फेंक दिया। इस व्यक्ति का भविष्य क्या हो सकता है, हम बताते हैं आपको। यह व्यक्ति आगे जाकर एक महान लेखक बने और उनका नाम है स्टीफन किंग। अपनी पत्नी को जोर देने पर इन्होंने इस कहानी को एक बार और प्रकाशक को भेजा और उसके बाद मिली सफलता हमारे सामने है। स्टीफन किंग की पुस्तकें विश्व सबसे शानदार पुस्तकों में शुमार है।
इसका मतलब यह है कि महान व्यक्ति और सामान्य व्यक्ति में फर्क केवल उनकी सोच, नजरिए और विश्वास का होता है, जज्बा जुनून का होता है, डेडिकेशन डिवोशन का होता है, लगन का होता है। महानता प्राप्त करने के लिए कभी प्रयत्न ना छोड़ने की सोच जरूरी है। इन महान व्यक्तियों ने यह साबित किया कि कुछ भी असंभव नहीं है। नेपोलियन को उस वाक्य को, उस वर्ड को यह प्रूव किया कि nothing is impossible, impossible is the word found in the dictionary of, only in the dictionary of fools. असंभव केवल मूर्खों की डिक्शनरी का शब्द है और मूर्खों के लिए मैं, जैसे मैंने पहले बोला था कि उनके लिए केवल एक ही वर्ड है। हमारे यहाँ कहावत है कि लातन के भूत बातन से नहीं माने, मतलब लात के भूत बात से नहीं मानते। फिर उनके लिए एक ही मोटिवेशनल थ्योरी है, वो है स्टिक थ्योरी। उनको डंडा देकर ही सही किया जा सकता है, उनके लिए कोई दूसरी थ्योरी नहीं है। लेकिन जो मोटिवेट होते हैं, जो दूसरों से सीखते हैं, जो सीखना चाहते हैं, जो प्रभावित होते हैं, वो कैरेट थ्योरी पे आते हैं। जो कहते हैं, जो देखते हैं और ये देखते हैं कि इतनी असफलता के बाद, इतनी ज़्यादा असफलता के बाद, हजार बार असफलता के बाद सामने वाला बंदा ये कहता है कि असफलता तो बहुत अच्छा है, असफलता से मुझे ये तरीका मिला कि मैं, ये भी एक तरीका है और ये एक्सपेरिमेंट उसके लिए एक वरदान सिद्ध हो गया। तो मैं यही कहना चाहूँगा, फिर से यही कहना चाहूँगा कि प्रयास करते रहें, करते रहें, करते रहें। Failure is the step to success. अगर आपने जीवन में कुछ करना चाहा है तो ज़िंदगी एक बार मिली है, उसको करके देखिए, करके देखिए, लगन करिए। पहली असफलता, दूसरी असफलता, तीसरी असफलता, कई असफलताओं को देखने के बाद आप सफलता पे जाएंगे। AMITABH BACHCHAN की कहानी भी यही बोलती है। बहुत बड़े बॉलीवुड स्टार, मिलेनियम सुपरस्टार की कहानी भी यही बोलती है कि लगातार असफल फिल्में देने के बाद, स्टार्टिंग में सारी फिल्में असफल रही, फिर उसके बाद एक दौर आया कि वो सुपरस्टार हुए, फिर सुपरस्टार से फिर ज़ीरो हुए, एक्सीडेंट हुआ, ज़ीरो हो गए, कोई नाम नहीं, कर्जा हुआ, सब कुछ हुआ, घर दांव पे लग गया, लेकिन हार नहीं मानी, हार नहीं मानी, हार नहीं मानी। और आज देखिए मिलेनियम सुपरस्टार फिर से वर्ल्ड के सुपरस्टार हुए। और सदी के महानायक श्री AMITABH BACHCHAN जी ये ज़रूर बोलते हैं कि इस कविता ने उनकी ज़िंदगी बदल दी। कहते हैं कि लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। नन्ही चींटी जब दाना लेकर चलती है, चढ़ती दीवारों पर सौ बार फिसलती है। मन का विश्वास रगों में साहस भरता है, चढ़कर गिरना, गिरकर चढ़ना ना अखरता है। आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती।
डुबकियां डुबकियां सिंधु में गोताखोर लगाता है, जा जाकर खाली हाथ लौट कर आता है। मिलते नहीं सहज ही मोती गहरे पानी में, बढ़ता दुगना उत्साह इसी हैरानी में। मुट्ठी उसकी खाली हर बार नहीं हो, होती, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। असफलता असफलता एक चुनौती है, स्वीकार करो। क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो। जब तक ना सफल हो नींद चैन को त्यागो तुम, संघर्ष का मैदान छोड़ मत भागो तुम। कुछ के ये बिना ही जय जयकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स ज़रूर लिखिए। आपके सजेशंस, आपके गाइडेंस मेरे लिए ब्लेसिंग्स हैं, वरदान हैं। आपके के कमेंट्स मेरे लिए ब्लेसिंग्स हैं, वरदान हैं और आशीर्वाद हैं, जिससे मैं अपने वीडियो को और भी बेहतर कर सकूं और क्या कमी मेरे अंदर में है उसकी भी सुधार कर सकूं। Thanks a lot, thank you दोस्तों। Vijay Gupta here from NGO Crow Crowd, dedicated to birds and environment, plantations, plant trees, blessings forever. Thank you, good day.